दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज बताया जा रहा है कि खेसारी लाल यादव कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। क्या सच में खेसारी लाल यादव गिरफ्तार हो सकते हैं या नहीं होंगे? अगर आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। दोस्तों आज सुबह से इस खबर को काफ़ी ज़्यादा चलाया जा रहा है नेशनल चैनल पर और बताया जा रहा है कि खेसारी लाल यादव कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं, क्योंकि कोर्ट के तरफ से जमानती वारंट जारी किया गया है। और बताया जा रहा है कि खेसारी लाल यादव अपनी पत्नी चंदा देवी के नाम से 2019 में एक ज़मीन खरीदे थे और पैसे के बदले में चेक दिए थे मृत्युंजय पांडे को और वह चेक बाउंस कर गया था, जिसको लेकर मृत्युंजय पांडे 2019 में खेसारी लाल यादव के खिलाफ एफआईआर कर दिए थे और वही मामला अभी तक चल रहा था और उसी मामले को लेकर कोर्ट ने जमानती वारंट जारी किया गया है कोर्ट के तरफ से और बोला गया है कि खेसारी लाल यादव कभी भी गिरफ्तार हो सकते हैं। लेकिन मैं आप सभी को बता दूं, इससे पहले भी कई बार खेसारी लाल यादव के खिलाफ जमानती वारंट जारी हो चुका है। 2021 में भी जमानती वारंट जारी किया गया था, 2022 में भी जारी किया गया था, लेकिन खेसारी लाल यादव जेल नहीं गए थे, बच गए थे। लेकिन इस बार बताया जा रहा है कि खेसारी लाल यादव जेल जाएंगे तो जाएंगे, लेकिन जहां तक मेरा मानना है खेसारी लाल यादव इस बार भी बच जाएंगे, क्योंकि खेसारी लाल यादव कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है कि कोई टांग कर जेल में डाल देगा। लेकिन कानून सबके लिए बराबर होता है। हो सकता है इस बार कानून के तरफ से कोई शख्स कार्रवाई किया जाए और खेसारी लाल यादव को जेल में डाल दिया जाए। लेकिन देखिए आगे क्या होता है। जहाँ तक मेरा मानना है, हमें तो यही लगता है कि खेसारी लाल यादव इस बार भी बच जाएंगे। लेकिन देखिए आगे होता क्या है। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।